Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यदि Y71 model में यदि इसका माइक वर्क नहीं करता है तो हम इसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों यहां पर मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्त, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो एक बार इस चैनल को जाकर ज़रूर चेक कर लेना। ये चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों देखो इसमें जो छोटे सेक्शन होते हैं जैसे माइक का सेक्शन हो गया, ये तो नॉर्मली होते हैं, इसमें तो सिर्फ ट्रैक होता है। लेकिन दोस्तों जो इनमें लाइट सेक्शन होता है, ग्राफिक सेक्शन होता है, वो किस तरीके से काम करता है हमारे मोबाइल में, उन सभी का वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगा, तो दोस्तों ज़रूर चेक कर लेना। तो दोस्तों हम इसमें सबसे पहले इसके माइक के ट्रैक को समझ लेते हैं। तो सबसे पहले ये है इसका माइक, ठीक है, यहाँ पर इसके माइक है और उसमें जो इधर वाला ये पॉइंट, ये तीन पॉइंट यहाँ पर रहते हैं, उनमें जो ये वाला पॉइंट है ये तो हमारे इसका ग्राउंड का पॉइंट हो गया, माइनस का पॉइंट, ठीक है। और उसके बाद में जो ये वाली सप्लाई है ये हमारे इसकी बायस की सप्लाई है, जिसको मैं बी से लिख देता हूँ। और उसके बाद जो इधर वाला पॉइंट है वो है हमारे इसकी यहाँ पर पॉजिटिव वाली सप्लाई। अब बायस का वोल्टेज क्या होता है दोस्तों, हमारे माइक को सही तरीके से काम करने के लिए वोल्टेज दिया जाता है। मतलब हमारा माइक क्या करता है, ऑडियो सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलता है। तो ये सब करने के लिए इसके अंदर एक यहाँ पर सर्किट होता है, तो उस सर्किट को सही तरीके से काम करने के लिए बायस का वोल्टेज दिया जाता है जो 2.7 होता है, ठीक है। उसके बाद ये सप्लाई कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों इसकी जो पॉजिटिव या बायस और इसकी जो पॉजिटिव वाली सप्लाई है, यहाँ पर देख सकते हैं कुछ कंपोनेंट आपको दिखाई दे रहे होंगे। और तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो इसकी पॉजिटिव ये बायस की सप्लाई है वो आती है हमारे यहाँ पर इस वाले कैपेसिटर में, ठीक है। यहाँ पर जो आपको ये कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा इस वाले कैपेसिटर में आती है, उसके बाद हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट में आती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट में आती है। और दोस्तों अगर ये वाला रजिस्टर यहाँ पर अगर निकल जाता है तो भी यहाँ पर आपका माइक वर्क नहीं करेगा, और अगर निकल जाते तो आप यहाँ पर जंपर भी कर सकते हैं, ठीक है। और उसी तरीके से इसका जो पॉजिटिव वाली सप्लाई है वो आती है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आती है। और उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर ये रजिस्टर रहता है सीरीज़ के अंदर, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर आती है। उसके बाद हमारे इस वाले पॉइंट से बाहर निकलती है और सीधा हमारे यहाँ पर इसका जो कनेक्टर होता है उस कनेक्टर पर आ जाती है, ठीक है। यहाँ पर जो आपको कनेक्टर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर इधर से तीसरे नंबर पर, ठीक है, इधर से जब आप काउंट करोगे तो जो तीन नंबर पिन होती है, यहाँ से आप काउंट कर लेना, तीन नंबर पिन होती है उस पर तो आती है हमारी इसकी पॉजिटिव की सप्लाई, और उसके बाद यहाँ पर पाँच नंबर पिन होती है उस पर आती है हमारी इसकी बायस की सप्लाई, पाँच नंबर पिन पे, ठीक है। और इसी तरीके से हमारे यहाँ पर जो ऊपर की तरफ आपको जो ये वाला कनेक्टर दिखाई दे रहा होगा, इस कनेक्टर में नीचे की तरफ, ठीक है, इस कनेक्टर में जब आप इधर से काउंट करोगे, इधर से काउंट करोगे तो यहाँ पर आपको जो तीसरे नंबर पिन है उस पर तो आती है हमारी इसकी पॉजिटिव की सप्लाई, और उसके बाद जो इधर से यहाँ पर पाँच नंबर पिन है उस पर आती है हमारी इसकी बायस की सप्लाई, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये बायस की सप्लाई है वो आ जाती है हमारे सीधा पावर आईसी के अंदर, जो हमारे इसका मेन पावर आईसी, इस मेन पावर आईसी के अंदर, मेन पावर आईसी के अंदर चली जाती है। और उसके बाद इसका जो बायस की सप्लाई का होता है, इसके एक पीछे की तरफ यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा है, ठीक है। जो ये वाला कैपेसिटर है यहाँ पर, उस कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर नीचे की तरफ जो पॉइंट है इस पर आती है हमारी इसकी पॉजिटिव वाली सप्लाई, ठीक है, इस पर आती है। अब दोस्तों ये कैपेसिटर भी अगर शॉर्ट हो जाता है तो भी आपका माइक वर्क नहीं करेगा, इसलिए हमें ट्रैक का मालूम होना ज़रूरी है। और उसके बाद दोस्तों इसकी सप्लाई है वो आ जाती है हमारे यहाँ से सीधा जो मेन पावर आईसी है इस मेन पावर आईसी के अंदर आ जाती है। तो इस तरीके से होता है दोस्तों हमारे इसमें वीवो वाई इकहत्तर वाई सेवेंटी वन मॉडल में इसका माइक का ट्रैक। आई होप दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।